किसी भी ग्रह का वाई मंडल उसका एक बहुती मुख्य भाग होता है ऐसा इसलिए क्योंकि इसकी वज़े से ग्रह के नेच्रल प्रोसेस सही से हुपाते हैं और वाटर साइकल सही से काम कर पाती है हमारे सौर मंडल में ऐसे बहुत सारे सेलेस्टियल अबजेक्ट्स हैं जिनके पास या तो वाई मंडल है ही नहीं या फिर होने के वाबजूद भी काफी पतला है इसका एक बहुती अच्छा एक्जामपल हमारा खुद का चंद्रमा है लेकिन वाई मंडल ना होने की वज़े से वैग्यानकों को उसके बारे में एक चीज पता लगाना काफी ज़्यादा आसान हो जाती है और वो है अंतरिच की सुरुआत की सीमा ढूड़ना आपको जानकर हैरानी होगी कि कुछ साल पहले तक वैग्यानक की ये तक नहीं जानते थे कि हमारा अंतरिच कहां से शुरू होता है और पृत्वी कहां से खत्म होती है ये सवाल बहुत सालों से डिबेट का विसे रहा है और अलग-अलग वैग्यानक इस से जुड़े अलग अगलग जवाब देते आए हैं आज हम आपको बिल्कुल क्लियर रूप से ये बताने वाले हैं कि हमारी प्रित्वी की सीमा कहां पर खत्म होती है और हमारा अंतरिच कहां पर शुरू होता है इसके अलावा मेन टॉपिक को एक्स्प्लेइन करते हुए हम आपको प्रित्वी के वाई मंडल की भी बहुत सारी जानकरी देने वाले हैं इसलिए वीडियो को अंतरिच की सुरूआत कहां से होती है उससे पहले ये जान लेते हैं कि वैगेनगों के मताबिक हमारे वाई मंडल का अंत कहां पर होता है प्रित्वी के वाई मंडल को पांच मुख्य लेर्स में बाटा गया है ट्रोपेर स्टेटोस्फेर मीसोस्फेर तर्मोस्फेर और एकसोस्फेर इन सभी सीमाओं को तापमान के मताबिक बांटा गया है यानि जैसे कि एक पर्टिकुलर फाइट पर जाने के बाद तापमान में गिराव tiden लगती है वैसे ही उस एरिया को एक नई ले के आधार पर भी डिवाइड किया गया है अब सीधी सी बात है कि अगर एक लेयर से दूसरे लेयर में टेंप्रेचर डिफ्रेंस आ रहा है तो उसके फिजिकल और केमिकल कंपोजिशन में भी डिफ्रेंस जरू दिखेगा खेर चलिए वायूमंडल के इन पांच लेयर के बारे लेयर में देखे जाते हैं जितने भी जहाज पक्ची और ड्रोन उड़ते हैं वो सब भी इसी लेयर में आते हैं यह भले ही प्रित्वी की सबसे नीची लेयर हो लेकिन इसका हमारी जीवन पर बहुत ज़्यादा असर होता है वैग्यानिक ऐसा मानते हैं कि आने वाले 50-100 सा लेंगे जिसका मतलब यह होगा कि यहाँ पर होने वाली जितनी भी एक्टिविटीज होंगी उनको हम इनसान अपनी टेक्नलोजी के जरिये कंट्रॉल कर पाएंगे अगर आपने यह सोचा कि इसके जरिये हम अपने मौसम को भी कंट्रॉल कर पाएंगे तो आप बिल्कुल स चुका है लेकिन कोई भी एक्सपेरिमेंट सफल नहीं हुआ लेकिन भविश्य मैं ऐसा होने के बहुत ज्यादा चांसेज है यह लेर ट्रोपोस्फेर के खत्म होने के बाद शुरू होती है और उससे करीब 38 km की उंचाई पर खत्म होती है इसका मतलब यह हुआ कि इसके आखरी छोर की उंचाई हमारी प्रिटफी की सताई से 50 km की दूरी पर होती है वाइमंडल की इसी लेयर में ओजॉन लेयर भी मौजूद होती है जो हमें सूरे से आने वाले हामफोल पार्टेकल्स से बचाती है इस लेयर की फॉर्मेशन प्रित्फी के सुरुआती समय में हुई थी जब यहां पर साइनो बैक्टिरिया भारी मात्रा में हुआ करते थे खेर इस लेयर में हमें वैदर बल्यून और हाई फ्लाइंग प्लेंस नजर आते हैं एरप्लेन को इतनी उचाई पर तब उड़ाया जाता है जब उन्हें लॉंग डिस्टेंस ट्रेवल करनी होती है और फ्यूल बचाना होता है अब शायद आपका ये सवाल हो सकता है कि प्लेन को उचाई पर उड़ाने से फ्यूल बचाने का क्या कनेक्शन है असल में जैसे जैसे हम वायू मंदल में ऊपर चलते जाते हैं वैसे वैसे पार्टिकल डेंसिटी कम होती जाती है पार्टिकल डेंसिटी का मतलब होता है कि एक पार्टिकुलर एरिया में कितने ज़्यादा पार्टिकल्स मौजूद हैं जैसे कि सॉलिट की पार्टिकल डेंसिटी लिक्विट के मुकाबले ज़्यादा होती है वैसे ही liquid की particle density gas के मुकाबले ज्यादा होती है ऐसे ही troposphere की particle density stratosphere के मुकाबले ज्यादा होती है जिसकी वज़े से air planes को वहाँ पर बहुत सारा fuel air resistance को cancel करने में इस्तमाल करना पड़ता है लेकिन जब इन्हें stratosphere में उड़ाया जाता है तो वो fuel बच जाता है और plane को air resistance का ज़्यादा सामना नहीं करना पड़ता यह हमारे वाई मंडल की तीसरी layer है जिसकी सुरुआत होती है stratosphere के खत्मोने के बाद और अंत होता है प्रित्वी की सतह से 85 km की उचाई पर यानि अगर हम बात करें इस layer की चोड़ाई की तो यह करीब 35 km मौटी होती है इस layer में आते आते particle density इतनी कम हो चुकी होती है कि यहाँ पर किसी भी aeroplane को ओड़ाना almost impossible हो जाता है अगर आप ध्यान दें तो आपको यह पता चलेगा कि जैसे जैसे हम वाई मंडल की layers में उपर जाते जा रहे हैं वैसे वैसे हमें अंतरिच जैसे feature देखने को मिल रहे हैं particle density कम होना अंतरिच की एक निशानी है जो हमें mesosphere में साफ साफ दिखाई दे रही है आपने कई जगों पर तूटते हुए तारों के बारे में सुना होगा जो असल में एक तारा नहीं बलकि एक उलका होता है जो प्रित्फी के वाई मंडल में आकर जल जाता है ये जलने का process कहीं और नहीं बलकि mesosphere में ही होता है कई लोग ये बताते हैं कि ये आग friction की वज़े से लगती है लेकिन मैं आपको बता दूँ कि ये पूरी तरह से गलत है दरसल जब भी कोई पत्थर का टुगडा प्रित्फी के वाई मंडल में प्रवेश करता है तो उसके आगे के हिस्से पर लगने वाला pressure पीछे के हिस्से पर लगने वाले pressure से बहुत ज़्यादा होता है जिसकी वज़े से उसका आगे का हिस्सा आग पकड़ लेता है यही कारड है कि हमें वो पत्थर चमकता हुआ दिखाई देता है और इसे लोग तूटता हुआ तारा बुलाते हैं थर्मोस्फेयर मीसोस्फेयर के खतम होने के बाद आती है हमारे वाई मंडल की चौथी लेयर यानी थर्मोस्फेयर इसकी सुरूआत होती है प्रिथवी की सता से 85 किलोमीटर की उचाई पर और अन्त होता है प्रिथवी की सता से 600 किलोमीटर की उचाई पर अबी तक हमने वाई मंडल की जितनी भी लेयर्स के बारे में आपको बताया उनमें से ये सबसे ज़्यादा चौड़ी है इसी लिए यहाँ पार्टिकल डेंसिटी बहुती ज़्यादा कम होती है और यहाँ पर सिर्फ चार्जड पार्टिकली मौजूद होते हैं जिनने कई बार आयन्स के नाम से भी बुलाया जाता है इंटरनेशनल स्पेस इस्टेशन और प्रिथवी का चक्कर लगाने वाली सेटलाइट्स इसी लेयर में मौजूद रहती हैं अगर यहाँ पर पार्टिकल डेंसिटी ज़्यादा होती तो सेटलाइट्स का फंसन करना काफी ज़्यादा कठिन हो जाता अब क्योंकि इस एरिया में ISS चकर लगा रहा है तो इसका मतलब यह हुआ कि यह अंतरिच में होना चाहिए वेल इसके बारे में हम आपको कुछ छड़ों में बताने वाले हैं इसलिए वीडियो में अंत तक बने रहे हैं अंत में आती है पृत्फी की सबसे मोटी लेयर जहांपर पार्टिकल डेंसिटी औल्मोस्ट ना के बराबर होती है हम बात कर रहे हैं पृत्फी की आखरी लेर एक्सो स्फियर की इसकी सुरुआ तो पृत्फी की सतह से 600 किलुमीटर की उचाई पर होती है लेकिन अंत 10,000 km की उंचाई पर होता है वैग्यानकों के मताबिक यही वो एरिया है जहां पर हमारी प्रित्फी का वाई मंडल और अंतरिच आपस में आकर जोड़ जाते हैं लेकिन फिर भी हम यह नहीं कह सकते कि इसी लेयर से अंतरिच की सुरुआत होती है यहां पर काफी सारा स्पेस डेबरीज मौजूद है और साथी में यहां पर आपको बहुत ही कम गैस मॉलिक्यूल देखने को मिलेंगे इस लेयर को आप टेक्निकली स्पेस ही बोल सकते हो अब यह तो बात हुई वाई मंडल की जिसे डिवाइड करना काफी आसान था क्योंकि इसे एक फिजिकल क्वांटिटी के मुताबिक बांटा गया था जो था टेंपरिचर लेकिन अंतरिच और प्रित्वी की बाउंटरी को बाटना इतना ज़्यादा आसान नहीं था क्योंकि उसके लिए किसी बेस मेट्रिक को चूज करना काफी ज़्यादा कठिन था बेस मेट्रिक चूज करने का मतलब है ये पता लगाना कि हम अंतरिच और प्रित्वी को किस आधार पर बाटे हैं इस बात पर बहुत सालों से डिबेट की जा रही थी लेकिन साल 1977 में थियो डोर कारमन नामके एक हंगेरियन अमेरिकन फिजिसिस्ट एंड स्पेस फ्लाइट एंजीनियर इसका एक बहुत ही अच्छा एक्स्प्लिनेशन देते हैं उनके मताबिक प्रित्वी का अंत और अंत्रिच की सुरुवात प्रित्वी की सत्य से 100 किलोमीटर की उंचाई पर होती है और ऐसा कहने का उनके पास काफी सारे कारण थे जिनमें से मुख्य कारण था एरो डाइनमिक लिफ्ट उनके मुताबिक अंतरिच और प्रित्फी को एक ऐसी रेखा से डिवाइड करना चाहिए जहांपर पार्टिकल डेंसिटी इतनी ज़्यादा कम हो जाए कि कोई भी आबजेक्ट मात्र पार्टिकल्स के जरिये ओडान ना भर पाए ये स्टेट्मेंट काफी ज़्यादा सिंपल है लेकिन शायद आपको इसमें थोड़ी कन्फियोजन हो इसलिए चलिए इसे थोड़ा अच्छे से समझते हैं हम जानते हैं कि जितनी भी चीज़ां प्रित्फी पर उड़ती हैं फिर चाहे वो आपका स्कूल में बनाया हुआ पेपर प्लेन हो या फिर एर इंडिया द्वारा बनाया गया विशाल प्लेन उनका एक बेसिक मेकेनिजम एरो डाइनमिक लिफ्ट होता है इसका मतलब ये हुआ कि इन दोनों ही अब्जेक्ट्स को इस तरह से डिजैन किया जाता है कि वो वाई मंडल में मौझूद पार्टिकल्स का पूरा लाब उठाएं और इससे अपने वेट को बैलेंस करते हुए हवा में उड़ पाएं यही कारड है कि हमें एरो प्लेंस में विंग दिखाई देते हैं और साथ ही में इसकी बोडी बिलकुल रॉकेट की शेप में बनाई जाती है ऐसे प्लें को हवा का इस्तमाल करने में आसानी होती है जिससे वो आसानी से ओड़ पाता है अब ये तो केस हुआ हमारे वाई मंदल का लेकिन जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि प्रित्फी की सतय से उपर जाने पर पार्टिकल डेंसिटी कम होने लगती है जिसकी वज़े से ये एरोडामिक लिफ्ट अचीव करना और भी ज़्यादा कठिन हो जाता है थियोडोर कर्मन के मुताबिक एक पॉइंट ऐसा आता है जहां पर ये एरोडामिक लिफ्ट अचीव करना अल्मोस्ट इंपॉसिबल हो जाता है जिसकी वज़े से उसे ही हम अंत्रिच की सुरुवात मान सकते हैं जब उन्होंने अपनी mathematical calculation से इस point की उंचाई को calculate करने की कोशिस की तो उन्होंने पता चला कि ये point पृत्वी से बहुत ज़्यादा उपर नहीं बल्कि मात्र 100 km की उंचाई पर ही मौजूद है उन्होंने सिर्फ particle density को ही नहीं बल्कि atmospheric pressure को भी साथ में लेकर एक ऐसे formula को design किया जिससे हम ये पता लगा सकते हैं कि किसी भी ग्रेका Y मंडल कहां पर खत्म होता है और अंत्रिच कहां पर सुरू होता है उनके मताबिक इस 100 km वाले point पर atmospheric pressure C level पर मौजूद atmospheric pressure के मुकाबले 10,000 गुना कम होता है अगर किसी भी object को इस level पर उड़ना है तो वो aerodynamic lift की मदद से उड़ान नहीं भर सकता बल्कि उसे orbital velocity की जरूद पड़ेगी इसका मतलब ये हुआ कि इस 100 km के point पर आने के बाद कोई भी spacecraft हवा के जरिये नहीं बल्कि प्रित्फी की gravity के जरिये ही उड़ान भर सकता है हालांकि एक बात मैं आपको बिल्कुल clear कर दूँ कि ये point कोई physical point नहीं है बल्कि इसे सिर्फ theory में ही define किया गया है अब तो इसे operational और legal परपज के लिए भी इस्तमाल किया जाने लगा है जिसकी वज़े से ये अंत्रिच और प्रित्फी को divide करने की एक standard unit बन गई है लेकिन इस line को define करना इतना ज़्यादा आसान नहीं था क्योंकि कार्मन को अभी तक किसी भी बड़ी agency ने इस point के बारे में कोई भी approval नहीं दिया था यही कारण है कि हमें कार्मन के अपनी theory publish करने के मात्र दो साल बाद फिर से एक debate दिखाई देती है जिसमें American Air Force अपनी एक नई definition को सामने लेकर आती है United States Air Force के मताबिक हमारी प्रित्फी का अंत और अंतरिच की सुरुवात प्रित्फी की सत्य से 80 किलोमीटर की उंचाई पर होती है इस line के बारे में सबसे पहले 8 दिसंबर 1969 को USAF यानी United States Air Force द्वारा बताया गया था उन्होंने एक ऐसे plane को पहली बार बनाया था जिसमें एक rocket की power को apply किया जा रहा था उनका लक्ष था इस plane को sound की रफतार से तेज चलाना एरक्राफ्ट का नाम रखा गया था X-15 और उनके मताबिक ये एरक्राफ्ट जितनी भी height पर जा पाएगा उसे ही प्रित्वी और अंतरिच की boundary माना जाएगा उस समय एरफोर्स को ये लगता था कि उन्होंने एक ऐसे एरक्राफ्ट को design किया है जो perfect है यानि इससे अच्छे एरक्राफ्ट को develop करना अब possible नहीं है उनके मताबिक ये एरक्राफ्ट जितनी भी उंचाई पर जाएगा वो असल में कुछ और नहीं बलकि अंतरिच ही होगा अब एरफोर्स और कार्मन के बीच एक छोटी सी जंग छड़ जाती है जिसमें दोनों ही इस बात पर debate करने लगते हैं कि कौन सा मार्क अंतरिच और प्रित्फी को सही से divide कर पाएगा ये मामला पहुंचता है International Astronomical Union के पास जो इन सभी चीजों को handle करने का head department है वो 1960 के दसक में ये clear कर देते हैं कि कार्मन द्वारा introduce किये गए point को ही अंतरिच और प्रित्फी का division माना जाएगा Astronomical Union ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि कार्मन ने उस line को सिर्फ Space Flight Engineering के perspective से ही नहीं बलकि एक common physics के perspective से भी form किया था अगर air force के explanation को देखा जाए तो उसमें हमें कोई भी scientific logic दिखाई नहीं देता बलकि सिर्फ engineering ही दिखाई देती है लेकिन कार्मन की theory के साथ ऐसा नहीं था अंत में कार्मन द्वारा बनाए गए इस division को दे कार्मन लाइन का नाम दे दिया जाता है और आज भी हम इसी को प्रिटफी और अंतरिच के बीच की official boundary मांते हैं हलांकि मैं आपको बता दूँ कि NASA कभी कभी 80 km वाले mark को अंतरिच और प्रिटफी की boundary के रूप में यूज कर लेता है लेकिन इसका मतलब ये बिलकुल भी नहीं है कि वो एक official boundary है NASA ऐसा सिर्फ अपने mission को सही से perform करने के लिए करता है और उनका कार्मल लाइन को oppose करने का कोई भी motive नहीं है तो अब आपको पता चल चुका होगा कि आखिर हमारी प्रिटफी का अंतर अंतरिच की शुरुआत कहां से होती है ये boundary हमारी प्रिटफी की सत्य से 100 km की उंचाई पर होती है जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि इस उंचाई पर हमारे वायमंडल की चौती लेयर मौजूद होती है जहां पर particle density इतनी ज़्यादा कम हो चुके होती है कि किसी भी object को fly करने के लिए orbital velocity की जरूद पड़ती है कार्मन लाइन के concept को develop करने के लिए mesosphere और thermosphere की काफी ज़्यादा जरूद पड़ी थी क्योंकि इसके जरिये ही कार्मन ये पता लगा पाई थे कि प्रित्फी के किस area में objects को aerodynamic lift मिलना बंद हो जाता है खेर अगर आपको प्रित्फी और अंत्रच के बीच की boundary को divide करना होता तो आप कितनी height की boundary को select करते और क्यों हमें comment करके जरूद बताएं अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे like जरू करें और ऐसी वीडियो के लिए channel को subscribe करें साथ ही bell icon दबाएं